अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा मज़ेदार सा tala hua gosht. बहुत ही झटपट घर पर आसानी से बनता है और हाजिर मसालों से बनता है। आप बहुत इंजॉय करेंगे बना कर भी और खा कर भी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए इस बढ़िया से चटपटे गोश्त की रेसिपी बनाने के लिए हमें चाहिए आधा किलो मटन का बोनलेस। चर्बी निकाल लीजिए और छोटे-छोटे पीस कर लीजिए इस तरीके से। अब डाल दीजिए चार टेबलस्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार, एक छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, आधा कप पानी डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढक दीजिए। फास्ट आंच पर एक दो सीटी खिला लीजिए। जब एक दो सीटी हो जाए तो स्लो आंच करके दस मिनट तक स्लो पर पकने दीजिए। जब दस मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और अच्छा प्रेशर निकल जाए तो इसे खोल लीजिए। हमें गोश्त को ना गलाना नहीं है ज़्यादा, समझिए ना अस्सी नब्बे परसेंट ही गलाना था, बाकी का हम अभी गला लेंगे। तो एक फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए, इसमें थोड़े से कड़ी पत्ते डालें और अब यहाँ पर मैं लाल मिर्ची का पाउडर डाल देती हूँ। पहले तो स्लो आंच कर दीजिए और दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर बहुत अच्छे से चला लीजिए। स्लो पर मैंने रखा है, अब मीडियम कर दीजिए चूल्हे को और ये जो हमारी मटन का जो हमारा बॉईल करे हुए मटन है ये डाल दीजिए और इसे चला लीजिए और इसे फास्ट आंच पर बार-बार चलाते हुए इसे पका लेना है। तब तक पकाना है जब तक तेल नहीं छूट जाता और बढ़िया सा भुना नहीं जाता और क्रिस्पी नहीं हो जाता हमारा मटन, तब तक। अब इसे थोड़ा समय तो लगेगा। अब मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ आप देख सकते हैं मेरी ये जो स्टील की है ना फ्राई पैन, तो उसके वजह से जो मसाला है ना चिटक जा रहा है नीचे, तो वो नहीं होना चाहिए। इसके लिए आप स्टार्ट से ही है ना नॉन स्टिक फ्राई पैन लीजिएगा, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। नॉन स्टिक फ्राई पैन या नॉन स्टिक कढ़ाई। तो मैं अभी इसका आ, मैं भी चेंज कर देती हूँ और मैं भी नॉन स्टिक फ्राई पैन में ही आ जाती हूँ, क्योंकि ये नीचे थोड़ा सा लगने लगा और हमें मसाला चिटकना नहीं चाहिए। मसाला जो है खुद ब खुद सूखेगा और तेल छूटने लगेगा, हमें वैसा चाहिए। नमक आप चख लीजिए, एडजस्ट करने जैसा लगे तो कर लीजिएगा। अच्छा, अदरक लहसुन के अंदर भी कभी-कभी कोई लोग नमक डालते हैं, तो नमक जब आप मटन के अंदर डालें तो बहुत संभाल कर डालिएगा। और आप देख सकते हैं कि इसमें नीचे नहीं लग रहा है और आप देख सकते हैं ये जो तेल मैंने डाला था वही खुद ब खुद छूट रहा है और ये जो मसाला है ये सूख रहा है और मटन के पीसेस को लग रहा है और, और वो लग लग के और क्रिस्पी होता जाएगा हमारे ये तेल के अंदर। इसीलिए बहुत ज़्यादा मटन के पीसेस को गला मत दीजिएगा। मैं है ना कुकर के अंदर जब मटन को गलाती हूँ तो तकरीबन पंद्रह मिनट रखती हूँ, लेकिन इस बार मैंने सिर्फ दस मिनट रखा क्योंकि छोटे-छोटे पीस तो हैं, तो वो उतने में नाइन्टी परसेंट गल गया।
अब आप देख सकते हैं बढ़िया सा क्रिस्पी होने लगा है और जितना आपने क्रिस्पी करना है आप उतना करते जाइए, बस ये ध्यान रखिए कि जले ना। अब आपको ऐसा लग रहा है कि इस टाइम पे जलने जैसा और आपको और क्रिस्पी चाहिए तो आप स्लो करके उसे तेल में फ्राई कर सकते हैं इस स्टेज पर, सो दैट और क्रिस्पी हो जाएगा। बट मैं यहाँ आप देख सकते हैं बढ़िया से मेरे तो परफेक्टली क्रिस्पी हो चुके हैं, तेल छूट चुका है, मसाला एकदम सूख चुका है और आप देख सकते हैं बढ़िया सा क्रिस्पीनेस भी दिख रहा है। तो अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ चूल्हा स्लो करने के बाद थोड़े से कड़ी पत्ते फ्रेश वाले और दो चार हरी मिर्चियों को मैंने थोड़ा स्लिट मार के डाला है और थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए। एक मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए, अच्छा सा मिक्स हो जाएगा, इनके फ्लेवर्स भी आएंगे। और जब एक मिनट हो जाए तो बंद कर दीजिए चूल्हे को। और यहाँ पर मैं आधे नींबू को निचोड़ लेती हूँ। अब नींबू का रस आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं, जितना मर्जी करे आप उतना नींबू का रस डालिएगा। मैंने थोड़ा सा आधा नींबू छोटा था उसको डाल दिया है नींबू का रस और मिक्स कर लीजिए। और ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा क्रिस्पी tala hua gosht. बहुत ही मज़ेदार लगता है, चटपटा सा, मज़ा आएगा आपको खाकर। मैं थोड़ा सा कोतमीर यानी कि हरा धनिया और डाल रही हूँ और इससे गर्मा गर्म सर्व कर रही हूँ। मैंने इसे बढ़िया सी एज अ थाली सर्व किया है, जैसे आप देख सकते हैं बघारे हुई दाल है, चावल है जीरे वाले, और ये हमारा बढ़िया सा ओहो हो tala hua gosht है, सैलेड रखा हुआ है, फिर से थोड़ी सी कोतमीर यानी कि हरा धनिया छिड़क रही हूँ और ये बन गई हमारी बढ़िया सी थाली। अब मज़ेदार सी थाली इंजॉय कीजिए। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए इस वाले वीडियो को, और उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा, स्पाइस अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा इस रेसिपी में, खटास भी अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा और नमक भी अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। तो बस फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।